दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मटका बॉलीवुड यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले।
दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको अभिनेता अजय देवगन की 19 फरवरी 1999 में रिलीज़ हुई फ़िल्म कच्चे धागे और अक्षय कुमार की 19 मार्च 1999 में रिलीज़ हुई फ़िल्म आरज़ू के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कच्चे धागे फ़िल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम कच्चे धागे फ़िल्म की बात करें तो ये फ़िल्म 1999 में रिलीज़ हुई थी और ये एक Indian Hindi action drama romance से भरपूर फ़िल्म थी। इस फ़िल्म को मिलन लथोरा ने डायरेक्ट किया था। इस फ़िल्म में अजय देवगन, मनीषा कोइराला और सैफ अली खान थे। इस फ़िल्म का total world wide box office collection उनतीस करोड़ रुपए था। इस फ़िल्म ने इंडिया में तकरीबन 16 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। कच्चे धागे फ़िल्म को बनाने में तकरीबन 10 करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये फ़िल्म सुपरहिट साबित हुई थी। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं आरज़ू फ़िल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम आरज़ू फ़िल्म की बात करें तो ये फ़िल्म 1999 में रिलीज़ हुई थी और ये एक एक्शन ड्रामा रोमांस से भरपूर फ़िल्म थी। इस फ़िल्म को लॉरेंस डिसूजा ने डायरेक्ट किया था। इस फ़िल्म में अक्षय कुमार, माधुरी दीक्षित और सैफ अली खान थे। अगर हम इस फ़िल्म के total world wide box office collection की बात करें तो 12 करोड़ रुपए था। इस फ़िल्म ने इंडिया में तकरीबन 6 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। आरज़ू फ़िल्म को बनाने में तकरीबन 8 करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये एक फ्लॉप फ़िल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये न्यूज़ पसंद आई होगी और आप हमें कमेंट में ये ज़रूर बताएं कि आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फ़िल्म ज़्यादा पसंद आई थी। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.